Hello friends, welcome to my channel GRAVYgalli. आज मैं बनाने जा रही हूँ AndaPalakCurry. जी हाँ, ये बिल्कुल वैसे ही बनती है जिस तरह से पालक पनीर बनाए जाते हैं। ग्रेवी की जगह पालक डाला है, तो चलिए करते हैं इसकी तैयारी।
सबसे पहले हमने पालक को धो के अच्छे से और उसको उबाल लिया है। उबालने के बाद ठंडा करके अब ये मैंने मिक्सी में दरदरा जैसा पीस लेना है। इसको बिल्कुल पेस्ट मत कीजिएगा। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। ये तैयारी करके रखें।
ये मैंने नमक डाल के और अंडों को उबलने के लिए रख दिया है। फ्रेंड्स, आज मैं ये करी बनाऊंगी लोहे की कढ़ाई में। जी हाँ, बहुत अच्छी बनती है लोहे की कढ़ाई में कोई भी सब्जी। मैंने जो अंडे उबाले थे उनको छील लिया है, छील के मैंने रेडी कर लिया है। और अब ये कढ़ाई में मैं डालूंगी थोड़ा सा रिफाइंड तेल। आप चाहें तो सरसों का तेल भी ले सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छी बनती है। ये मैंने थोड़ा सा दो टेबल स्पून के करीब ले लिया है और इसको हम अंडे को डाल देंगे और बहुत ही कम शैलो फ्राई इन्हें करना है। ज़्यादा तेल डालेंगे तो ये फट सकते हैं और फटते ही हैं। और थोड़ी तेज़ कढ़ाई में डालिएगा, मेरी कढ़ाई थोड़ी कम गर्म थी तो इसलिए अंडे चिपक गए हैं नीचे। लेकिन आप इनको थोड़ी सी तेज़ आंच पे ही इनको बिना करछी की हेल्प से ऐसे किसी भी पकड़ से आप किसी भी प्लायर से पकड़ के आप इसको इस तरह से राउंड राउंड हिलाते हुए हमें ब्राउन कर लेने हैं। करछी लगाने से फटते हैं, जिससे तेल अंदर जाता है और ये ब्लास्ट हो जाते हैं। ये देखिए मैंने इनको निकाल लिया है साइड में और अब हम उसी तेल में थोड़ा सा तेल और ऐड करेंगे साथ में और उसमें जो हमने प्याज वगैरह काटी है वो डाल के हम उसको फ्राई करेंगे। इसलिए हमें थोड़े से और तेल की ज़रूरत पड़ रही है। अगर आप कम तेल खाते हैं तो इतना ही यूज़ कीजिए। ये देखिए मैंने चॉप की हुई प्याज थी जो मैंने ले ली है और अभी इसको अच्छे से हमें गोल्डन ब्राउन ही करना है। और इसको बिल्कुल भी आप ब्राउन मत कीजिएगा क्योंकि ब्राउन करने से टिपिकल सा एक टेस्ट आ जाता है। बस अब इसको हमें पिंकिश ब्राउन करें। ये प्याज ब्राउन हो रही है, हम कर लेते हैं मसाला तैयार। ये मैंने मसाला ले लिया है। इसमें सबसे पहले मैंने ली है लाल मिर्च। आप चाहें तो कश्मीरी मिर्च भी ले सकते हैं। मैंने नॉर्मल वाली मिर्चें ली हैं जिसमें थोड़ा तीखापन भी होता है। और साथ में लिए थोड़ी सी हल्दी और इसी के साथ हम लेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर और साथ में जाएगा इसके नमक। और हम एक इसमें जो चेंज करेंगे मसाले में, ये हम डालेंगे किचन किंग मसाला। जी हाँ, इस किचन किंग मसाला डालने से आपकी सब्जी का बिल्कुल टेस्ट चेंज हो जाता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल की लगती है। तो चलिए चलते हैं प्याज की तरफ।
ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट ब्राउन प्याज हुई है जितनी हमें चाहिए। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। अभी आप इसको तेल में ही भूनिएगा क्योंकि पानी डालेंगे तो इसकी कुकिंग थोड़ी सी स्लो हो जाएगी। और तेल में डायरेक्ट हम अगर टमाटर को भूनते हैं तो वो थोड़ा जल्दी भुन जाते हैं, गल जल्दी जाते हैं। तो इसलिए हमें इसको इसी तरह से थोड़ा सा करछी से प्रेस करते हुए, दबाते हुए इसको अच्छे से भून लेंगे। देखिए थोड़े से भुन गए हैं, मैंने थोड़ा मैश कर दिए हैं, लेकिन अभी ये पूरी तरह से गले नहीं हैं। तो अभी हम इसमें क्या करेंगे, ये जो मैंने सारे प्लेट में मसाले लिए थे ये हम इसमें ऐड कर देंगे। पानी मैंने अभी भी नहीं डाला है क्योंकि अभी टमाटर में मॉइस्चर है, तो ये इसी मॉइस्चर के थ्रू हमारे मसाले बहुत अच्छे से भुन जाएंगे। इनको इसी तरह से भूनते हुए, दबाते हुए आप इसको डालेंगे। साथ ही हम डालेंगे थोड़ा सा इसमें जाएगा जिंजर गार्लिक का पेस्ट, जो कि मैं हमेशा घर का ही बना हुआ रखती हूँ। तो इस टाइम पे आप चाहें तो पानी ऐड करके भी भून सकते हैं, बट अभी पहले थोड़ा लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। ये देखिए हमेशा हिला के ही डालना है लहसुन अदरक का पेस्ट। ये मैंने एक चम्मच ले लिया है, इसको ऐड कर दिया है। और अभी हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से भूनेंगे। अभी भी मैंने पानी नहीं डाला है और इसी में ही ये बहुत अच्छे से भुन जाएंगे। और इसको हमें तब तक भूनना है जब तक हमारा मसाला जो है वो ऑयल नहीं छोड़ देता। ये देखिए अब मैंने पानी ऐड किया है इसमें थोड़ा सा, और अब हम इसको थोड़ी देर सिम गैस पे इसको भुनने देंगे। ये देखिए फ्रेंड, मसाला हमारा ये देखिए ऑलमोस्ट भुन चुका है। यहाँ पर मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है, तेल छोड़ दिया है मसाले ने। अब हम इसमें ऐड करेंगे पालक। ये जो पिसा हुआ पालक था ये मैंने ऐड कर दिया है। और अब जो मिक्सी में जितना भी बचा हुआ जो पालक है, जो साइडों पे लगा हुआ है, उसको भी हम पानी डाल के इसी में ऐड कर देंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं पालक बहुत थिक है, क्योंकि मैंने इसको पीसते हुए पानी का यूज़ नहीं किया था। और अभी हम इसको थोड़ा सा पका लेंगे इसी के साथ। और आप अपनी जैसी आपको कंसिस्टेंसी चाहिए आप वैसी रखिएगा। फ्रेंड्स, अब ये जो अंडे हमने फ्राई करके रखे हुए थे इनको अब हम पालक में डालेंगे और ये मैं इसको पालक में डाल रही हूँ। ये देखिए फ्राई किए हुए अंडे मैंने पालक में डाल दिए हैं। अब हम इसको कवर करके छः मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए छः मिनट के बाद कितना अच्छा कलर आ चुका है इसमें। अब ये हमारी बनके तैयार है सब्जी।
फ्रेंड्स, ये हमारी AndaPalakCurry बनके तैयार है और मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी, बहुत ही पसंद आएगी। इवन बच्चों को भी बहुत अच्छी लगती है। आप भी इसको बनाइए और ट्राई कीजिए रेसिपी, और मेरे वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thanks for watching.